Hello <clears throat> hello friends, how are you? I hope all of you fine. मैं Miss. ansari स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने चैनल फोकस्ड बायोलॉजी में, जस्ट बायोलॉजी। हमने plasma membrane को पढ़ना स्टार्ट किया हुआ है। आज हम बात करेंगे plasma membrane में स्ट्रॉल्स के बारे में। स्टेरॉल्स जो एक तरह के लिपिड बेस्ड होते हैं, लेकिन ये ट्रू लिपिड्स नहीं कहलाए जाते और ये मिलते हैं कोलेस्ट्रॉल की फॉर्म। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो स्ट्रोल दिए हुए हैं ये लिपिड, लिपिड का स्ट्रक्चर दिया हुआ है and these are the lipids inside the plasma membrane. Sterols, sterols एक, आ, इनको हम ट्रू लिपिड्स नहीं कह सकते हैं, लिपिड सोल्यूबल मॉलिक्यूल्स ये होते हैं। फोर रिंग बेस्ड स्ट्रक्चर होता है जिनमें से तीन रिंग अटैच्ड हैं सिक्स्थ कार्बन पे और एक रिंग अटैच्ड होती है फिफ्थ कार्बन पे। ये स्ट्रक्चर दिया हुआ है कोलेस्ट्रॉल का। आप देख सकते हैं इसमें तीन रिंग अटैच्ड हैं किस पे, सिक्स्थ कार्बन पे और एक है फिफ्थ कार्बन पे। चलिए आगे देखते हैं। दिस इज द, ये एक सेल ली हुई है जिसमें ये ली हुई है एक सेल। इस सेल में आपको दिख रहा है extra cellular fluid, nucleus and cytoplasm. और इसकी ये जो बाउंड्री दिख रही है, आउटर बाउंड्री, एक मिनट मैं इसको एडजस्ट कर लेती हूँ। यस, ये जो आउटर बाउंड्री इसमें आपको नज़र आ रही है, ये, ये ही है इसकी plasma membrane. अब हम आगे देखते हैं। अगर हम उसको इनलार्ज करके देखते हैं तो हमें स्ट्रक्चर कुछ ऐसा नज़र आता है जिसमें प्रोटीन्स की लेयर्स होती हैं, लिपिड्स की लेयर्स होती हैं एंड यहाँ पे एम्बेडेड प्रोटीन होते हैं। ये है एम्फीपैथिक नेचर के इसके लिपिड्स, जो होता है फॉस्फोलिपिड्स। इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर होता है, one head and two tail वाला, इसी ये रहा ऐसे, इसी को अरेंज किया गया है और ये एक बाई लेयर स्ट्रक्चर बनाता है। आप देख भी सकते हैं रेड, येलो एंड रेड। ये डबल लेयर स्ट्रक्चर है और इसके बीच में प्रेजेंट होते हैं मोज़ेक फॉर्म में प्रोटीन्स। ये एम्बेडेड हो सकते हैं या पेरिफेरल हो सकते हैं। चलिए आज हमारा टॉपिक है स्ट्रोल, तो उसी पर बात करते हैं। ये रहे स्टेरॉल्स। स्टेरॉल्स देखिए, अ, स्ट्रोल्स ये रहे जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में प्रेजेंट है, ना कि इधर सरफेस पे और ना ही इधर सरफेस पे, ना ही अंदर के साइड प्रेजेंट है और ना ही बाहर के साइड प्रेजेंट है, ये बीच में प्रेजेंट होते हैं और ये किसी भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को रिजिडिटी प्रोवाइड करते हैं। चलिए आगे देखते हैं। ये देखिए इसी का इनलार्ज करके दिखाया हुआ है। इसी का एक पोर्शन के प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऐसी होती है और इसकी एक टेल को अगर हम देखें, इसमें ये रहा one head and two tail structure. ये एक फॉस्फोलिपिड का है। यही फॉस्फोलिपिड के अरेंज होने से बनती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन और इसी में प्रेजेंट होते हैं प्रोटीन्स एंड कुछ sterols. Sterols are not true lipids, ये होते हैं लिपिड सोल्यूबल मॉलिक्यूल्स। चलिए अब हम बात करते हैं कोलेस्ट्रॉल के बारे में, क्योंकि हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन में कोलेस्ट्रॉल को ही देखा तो मेजर स्ट्रोल प्रेजेंट होता है ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, बट एब्सेंट होता है प्लांट्स में, क्योंकि प्लांट्स में कोलेस्ट्रॉल की जगह अलग ही स्ट्रोल प्रेजेंट होते हैं, वो है जैसे कि stigmasterol, sitosterol and ergosterol. Ergosterol specially yeast sterol कहलाया जाता है, लेकिन बिल्कुल एब्सेंट हैं सभी तरह के स्ट्रोल्स प्रोकैरियोट्स में। स्ट्रोल्स प्रेजेंट होते हैं in hydrophobic portion of plasma membrane. अब इसका मीनिंग क्या है, hydrophobic portion of plasma membrane? जब हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़ी थी तो उसमें हमने one head and two tail वाला स्ट्रक्चर पढ़ा था, जिसमें हाइड्रोफिलिक हेड था। हाइड्रोफिलिक मीन्स वाटर लविंग, जो वाटर की सरफेस को टच करता है, लेकिन दो हाइड्रोफोबिक टेल थी। हाइड्रोफोबिक मीन्स फियर, डर। तो यही इसी पोर्शन में मिलता है कोलेस्ट्रॉल, जो वाटर से दूर की साइड प्रेजेंट होता है, मिडल में, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के मिडल वाला जो पोर्शन होता है वहीं प्रेजेंट होता है कोलेस्ट्रॉल। ये देखिए, सी दिस, ये रहे कोलेस्ट्रॉल और ये इनका फंक्शन क्या होता है, ये प्रोवाइड करते हैं रिजिडिटी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को, ये एक्ट करते हैं एक टेम्परेचर बफर की तरह। इनमें हाई एफिनिटी होती है स्फिंगोलिपिड्स के लिए। ये प्रिकर्सर की तरह एक्ट करते हैं for steroid hormone, vitamin D and bile acids, emulsification of fats. ये रहे इनके कुछ फंक्शन जो कि आपको याद करने हैं। अब बात करते हैं इनकी सिंथेसिस कहाँ होती है। सिंथेसिस होती है इनकी लीवर में। ये डाइट के थ्रू भी ऑब्टेन लिए जा सकते हैं, ऑब्टेन किए जा सकते हैं। Cholesterol tighten the bilayer packing in lipid and reduce fluidity of plasma membrane. ये किसी भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को रिजिडिटी प्रोवाइड करते हैं और उसकी बाईलेयर को थिक करते हैं और उसको टाइटली बाउंड करने में हेल्प करते हैं। Cholesterol evenly distributed in both leaflets of plasma membrane. ये तो बात हुई जो प्रीवियस बुक्स में अभी तक दिया हुआ है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो अभी तक पुरानी बुक में दिया हुआ है, प्रीवियस एडिशंस में दिया हुआ है, उसी के अकॉर्डिंग ये मैंने लिया है। लेकिन अगर जो रिसेंट स्टडी हुई है उसमें उसके अकॉर्डिंग उसके अकॉर्डिंग कोलेस्ट्रॉल का जो लोकेशन है उसको बताया गया है। Cholesterol is an important component of lipid bilayer that surround cell, जो किसी सेल को सराउंड करते हैं। ये conventional imaging methods have not allowed researcher to determine the degree to which cholesterol is evenly distributed on the side of the cell membrane. Okay, चलिए आगे बात करते हैं। The amount of cholesterol on inner, on inner side of the cell membrane was less than one tenth its amount on outer surface. मतलब ये इनर साइड पे ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं और आउटर साइड पे कम प्रेजेंट होते हैं। This asymmetry is maintained by the active transport of cholesterol from the inner part of the membrane to its outer part. ये में इनका अमाउंट मेंटेन किया जाता है एक्टिव ट्रांसपोर्ट और कुछ मेम्ब्रेन और एक्टिव ट्रांसपोर्ट्स के थ्रू और कुछ ट्रांसपोर्टर्स के थ्रू इनका इन अमाउंट मेंटेन किया जाता है कि इनर साइड में ज़्यादा हो और आउटर साइड में कम। When the cell is cell received a growth signal from a protein called WNT, inner cholesterol increased with an equivalent degree in outer cholesterol. जब इसको सेल डिवाइड करने के लिए सेल डिवाइड करने के लिए किसी भी सेल को सिग्नल मिलता है, वो सिग्नल होता है डब्ल्यू एन टी, तो कोलेस्ट्रॉल का नंबर इंक्रीज होने लगता है। These two factor maintaining an asymmetry of cholesterol across the plasma membrane and its stimulus induced redistribution are crucial for the fine tuning, fine tuning of cellular processes. I hope आपको अच्छी लगी है वीडियो, समझ आई है। ये इसका लेटेस्ट है। पहले कहा जाता था कि ये दोनों साइड प्रेजेंट होते हैं, लेकिन रिसेंट रिसर्च के अकॉर्डिंग ये कहा जाता है कि नहीं, ये प्रेजेंट होते हैं inner side less than, inner side ज़्यादा प्रेजेंट है और आउटर साइड कम प्रेजेंट है, और ये मेंटेन किया जाता है कुछ एक्टिव ट्रांसपोर्टर्स के थ्रू। आपको ये दो लाइन बिल्कुल याद रखनी है। Thank you, thank you for watching this video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Please subscribe and hit the bell icon.